डियर स्टूडेंट, आज मैं आपको एक इम्पोर्टेंट जीवन परिचय लेकर आया हूँ। यह जीवन परिचय शमशेर बहादुर सिंह का, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसका सबसे पहले हम इसका जीवन परिचय पढ़ेंगे, उसके बाद इसकी प्रमुख रचनाएं, काव्यगत विशेषता और भाषा शैली। फिलहाल इसका जीवन परिचय। नई कविता में शमशेर बहादुर सिंह का महत्वपूर्ण स्थान है, यानी जो नई कविता है उनमें शमशेर बहादुर सिंह का बहुत ही स्थान है, यानी कि महत्वपूर्ण स्थान है, ठीक है ना। उनका जन्म तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में एक जाट परिवार में हुआ, यानी कि उनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में हुआ था और एक जाट परिवार में, ठीक है। उसके बाद है उनके पिता का नाम बाबू तारीफ सिंह था और उनकी माता का नाम प्रभुदई था, यानी कि उसके पिता का नाम बाबू तारीफ सिंह और जो उसकी माता का नाम प्रभुदई था, ठीक है ना। शमशेर का विवाह धर्मवती से हुआ। किससे हुआ था? धर्मवती से हुआ था उसका विवाह, ठीक है ना, शमशेर का। यहाँ तक कंप्लीट है। उसके बाद उनकी आरंभिक शिक्षा देहरादून में हुई, ठीक है ना, यानी कि उसकी आरंभिक शिक्षा देहरादून में हुई थी। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में हाई स्कूल और उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में प्रयाग विश्वविद्यालय से बीए की परीक्षाएं उत्तीर्ण की, यानी उन्नीस सौ अट्ठाईस में तो हाई स्कूल और उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में प्रयाग विश्वविद्यालय से बीए की परीक्षाएं उन्होंने उत्तीर्ण की, यानी कि उन्होंने पास की। उसके बाद उन्होंने दिल्ली के वकील बंधुओं के कला विद्यालय में पेंटिंग सीखने लगे, लेकिन शीघ्र ही वापस देहरादून लौट गए। यानी उन्होंने दिल्ली के वकील बंधुओं में कला विद्यालय में पेंटिंग सीखने लगे, ठीक है ना, और जल्दी ही वापस देहरादून भी लौट गए थे, ठीक है ना। उसके बाद आगे चलते, जैसे कि उसके बाद वे अपने ससुर की केमिस्ट की दुकान में कंपाउंडर का काम करने लगे, यानी कि वे अपने ससुर की जो केमिस्ट की दुकान उसमें कंपाउंडर का काम करने लगे थे, ठीक है ना। सन उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में दिल्ली में उनका देहांत हो गया। कब हुआ था? सन उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में दिल्ली में उसका देहांत हो गया था, ठीक है ना। उसके बाद चलते हैं इसकी प्रमुख रचनाएं की तरफ। प्रमुख रचनाएं इस प्रकार हैं। शमशेर ने गद्य तथा पद्य दोनों में कुशलतापूर्वक लिखा है, यानी शमशेर ने गद्य और पद्य दोनों में कुशलतापूर्वक लिखा है। कुछ कविताएं उन्नीस सौ उनसठ में, शमशेर उन्नीस सौ इकहत्तर में, चुका भी हूँ नहीं मैं उन्नीस सौ पिछहत्तर में, इतने पास अपने उन्नीस सौ अस्सी में, कब उन्नीस सौ अस्सी में, उदिता उन्नीस सौ अस्सी में, बात बोलेगी उन्नीस सौ इक्यासी में, ठीक है ना। यहाँ तक कंप्लीट। उसके बाद मैं आपको एक बार फिर रिपीट करा देता हूँ। कुछ कविताएं उन्नीस सौ में शमशेर, 1971 में चुका भी हूँ नहीं मैं 1975 में, ठीक है। उसके बाद इतने पास अपने 1980 में, उदिता 1980 में, बात बोलेगी 1981 में आदि उनकी प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है ना। यहाँ तक कंप्लीट। उन्होंने सन 1932 से लेकर तैंतीस में लिखना आरंभ किया था। कब किया था? सन 1932 से लेकर तैंतीस के बीच लिखना आरंभ किया था उन्होंने। की आरंभिक रचनाएं सरस्वती, कौन सी सरस्वती उनकी आरंभिक रचनाएं हैं, ठीक है। जैसे कि आगे चलते हैं, रूपाब में प्रकाशित, ये रूपाब भी प्रकाशित हुई थी, ठीक है ना। सन 1977 में, कौन कब? 1977 में उन्हें दो मोती के दो चंद्रमा होते हैं रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार द्वारा सम्मानित किया गया। कौन सी ये रचना इसकी? ये रचना है दो मोती के दो चंद्रमा होते हैं, इस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार द्वारा सम्मानित किया गया था शमशेर बहादुर सिंह को, ठीक है ना। आगे चलते हैं इसकी काव्यगत विशेषताएं की तरफ। काव्यगत विशेषताएं बहुत ही लिखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। जैसे कि मैंने लिख रखी हैं। शमशेर जी की आरंभिक कविताओं में देश प्रेम की भावना देखी जा सकती है, यानी जो आरंभिक उसकी जो कविता उसमें देश प्रेम की भावनाएं देखी जा सकती हैं, ठीक है ना। उसके बाद आगे चलते जैसे कि शमशेर जी की काव्य में सामाजिक चेतना भी देखी जा सकती है, यानी कि उनकी काव्य में सामाजिक चेतना भी देखी जा सकती है। उनका कहना था कि व्यक्ति अपने आप में समाज का ही एक अंश है। क्या कहना था उसका? यानी कि व्यक्ति अपने आप में समाज का ही एक अंश है। मूलतः शमशेर जी प्रेम और सौंदर्य के कवि माने जाते हैं। किसके माने जाते हैं? प्रेम और सौंदर्य के कवि माने जाते हैं शमशेर। उनका कविता में प्रेम का रंग बड़ा ही गहरा है, यानी कि उनकी जो कविता में जो प्रेम का रंग बहुत ही बड़ा उसका प्रभाव डालता है उसका प्रेम का, ठीक है। इसी प्रकार कवि ने अपनी कविताओं में जहाँ एक और
प्रकृति का चित्रण किया है, क्या कह रहा है, जहाँ कवि ने एक और प्रकृति का चित्रण किया, वहीं दूसरी ओर बाह्य आडंबरों तथा रूढ़ियों का भी विरोध किया है। क्या कह रहा है, वहीं दूसरी ओर बाह्य आडंबरों का विरोध किया है कवि ने, ठीक है ना।
वे जीवन में मृत्यु की हस्ती को भी स्वीकार करते हैं और मृत्यु को अपनी प्रेमिका मानते हैं। क्या कह रहा है, वे अपने जीवन में मृत्यु की हस्ती को भी स्वीकार करते हैं और मृत्यु को अपनी प्रेमिका मानते हैं। आगे चलते हैं, जैसे कि भाषा शैली। शमशेर बहादुर सिंह ने अपने साहित्य
में सहज, सरल एवं साहित्यिक हिंदी भाषा का प्रयोग किया है। किसका प्रयोग किया? शमशेर बहादुर सिंह ने अपने साहित्य में सहज, सरल एवं साहित्यिक हिंदी भाषा का प्रयोग किया है। ठीक है ना, यहाँ तक कंप्लीट है। उसके बाद कहीं कहीं वे उर्दू भाषा के शब्दों का अधिक प्रयोग करने लगते हैं। क्या कह रहा है? यानी कहीं कहीं पर उर्दू जो भाषा के जो शब्द है उनको इत्यादि प्रयोग करने लगते हैं। कौन? शमशेर बहादुर सिंह। ठीक है, उनकी भाषा में चित्रात्मकता, लयात्मकता, नाद, सौंदर्य आदि गुण देखे जा सकते हैं। यानी कि उनकी जो कविताएं हैं उनकी भाषा में चित्रात्मकता, लयात्मकता, नाद, सौंदर्य देखे जा सकते हैं। ठीक है, मूलतः उनका काव्य प्रतीकों तथा बिंबों के लिए प्रसिद्ध है। क्या कह रहा है? मूलतः उनका काव्य प्रतीकों तथा बिंबों के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को दो लाइक और चैनल को दो सब्सक्राइब, बगल में एक घंटी उसको प्रेस कर दो। मिलते एक इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।